नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम द हिंदू में पब्लिश एक संपादकीय और एक आर्टिकल और हिंदुस्तान टाइम्स में पब्लिश एक आर्टिकल पर चर्चा करेंगे। द हिंदू में पब्लिश जिस संपादकीय पर आज हम चर्चा करने वाले हैं उसका शीर्षक है फ्रेंड एंड नेबर, और जिस आर्टिकल पर चर्चा करने वाले हैं उसका शीर्षक है MSP the factoids versus the facts, और हिंदुस्तान टाइम्स के जिस आर्टिकल पर चर्चा करने वाले हैं उसका शीर्षक है India and the US should have a dialogue on democracy. तो चलिए एक एक कर संपादकीय और इन दो आलेखों पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं संपादकीय से, जिसका शीर्षक है फ्रेंड एंड नेबर, और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस संपादकीय का आधार है भारत बांग्लादेश संबंध। यहां हम भारत बांग्लादेश संबंध की चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हाल ही में भारत बांग्लादेश के बीच डिजिटल शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया और इस डिजिटल शिखर सम्मेलन को भारत और बांग्लादेश के प्रधानमंत्रियों ने संबोधित किया। संबोधन के दौरान भारत के प्रधानमंत्री ने बांग्लादेश को भारत के नेबरहुड फर्स्ट नीति का एक महत्वपूर्ण स्तंभ कहा। इस शिखर सम्मेलन के दौरान कुछ महत्वपूर्ण कार्य और समझौते हुए। अगर मैं कार्य की बात करूं तो इसके अंतर्गत भारत बांग्लादेश के बीच चिलाहाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक का उद्घाटन किया गया। भारत और बांग्लादेश ने 1965 से पहले जारी छह रेल संपर्क को पुनर्जीवित एवं संचालित करने का निर्णय लिया है और इसी निर्णय का परिणाम है चिलाहाटी हल्दीबाड़ी रेल लिंक का उद्घाटन किया जाना। छह में से पांच रेल लिंक चालू हो चुके हैं, एक जिसकी अभी हमने चर्चा की है, जबकि शेष चार हैं Petrapole Benapole rail link, Gede Darshan rail link, Singhabad Rohanpur rail link और राधिकापुर बिरोल रेल लिंक। इसके अलावा हाइड्रोकार्बन, कृषि, कपड़ा, सामुदायिक विकास, हाथी संरक्षण और कचरा निपटान जैसे क्षेत्रों पर भी सात समझौते किए गए हैं। अब जरा एक नजर हम डालते हैं बांग्लादेश के इतिहास पर। 1947 ईस्वी में विभाजन के पश्चात वर्तमान बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा था, जिसे पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था।
पूर्वी पाकिस्तान भौगोलिक और सांस्कृतिक इन दोनों रूपों से तत्कालीन शेष पाकिस्तान से अलग था और इसी विषमता के कारण पूर्वी पाकिस्तान में अलगाववादी सोच मजबूत होने लगी और इन अलगाववादियों पर नियंत्रण हेतु उन्नीस सौ अंठावन से बासठ और उन्नीस सौ उनहत्तर से इकहत्तर के बीच पूर्वी पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगाया गया। मार्शल लॉ के दौरान पाकिस्तान के द्वारा जो दमनात्मक कार्रवाई की गई, इस दमनात्मक कार्रवाई के विरोध में 27 मार्च 1971 ईस्वी को बांग्लादेश के महत्वपूर्ण नेता शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा बांग्लादेश की स्वतंत्रता की घोषणा कर दी गई। तब पश्चिमी पाकिस्तान ने, मतलब आज का पाकिस्तान ने अलगाववादियों के विरुद्ध हिंसक कार्रवाई प्रारंभ की। भारत ने पूर्वी पाकिस्तान की मदद की और मदद के रूप में बांग्लादेश में शांति सेना को भेजा। तब 11 जनवरी 1972 ईस्वी को लंबे संघर्ष के पश्चात बांग्लादेश में एक स्वतंत्र संसदीय लोकतंत्र की स्थापना हुई। बांग्लादेश का शुरुआत में एक कमजोर आर्थिक और वित्तीय स्थिति के कारण इसका मजाक उड़ाया जाता था, परंतु आज बांग्लादेश दक्षिण एशिया का सर्वाधिक तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है और विकास के कई मापकों पर बांग्लादेश भारत से बेहतर है। और 1971 ईस्वी से ही भारत और बांग्लादेश के मध्य द्विपक्षीय सहयोग की शुरुआत हो चुकी थी, जिसे 2017 ईस्वी में एक नई मजबूती मिली जब भारत और बांग्लादेश के बीच 11 समझौते और 24 मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर हुए, जिसमें सुरक्षा एवं सीमा प्रबंधन, द्विपक्षीय व्यापार एवं निवेश और ऊर्जा क्षेत्र प्रमुख हैं। तो कुल मिलाकर दोनों देशों के बीच मौजूद आपसी लगाव, आर्थिक क्रियाकलाप में बढ़ोतरी और मजबूत राजनीतिक संबंधों के रूप में दिख रहा है। परंतु इन मजबूत संबंधों के मध्य कुछ चिंताएं हैं। देखिए ये चिंताएं क्या हैं। एक, कि भारत और बांग्लादेश की सीमा संवेदनशील है, क्योंकि एक आंकड़े के अनुसार इस वर्ष के शुरुआती छह महीने में भारत बांग्लादेश सीमा पर भारतीय सुरक्षा बल द्वारा 25 बांग्लादेशी मारे गए। उसके अलावा तिस्ता जल विवाद का समाधान अभी तक नहीं हुआ है। अगर हम तिस्ता नदी की बात करें तो यह हिमालय के पाहुनरी ग्लेशियर से निकलती है और यह सिक्किम से पश्चिम बंगाल होते हुए बांग्लादेश जाती है और बाद में ब्रह्मपुत्र से मिल जाती है। आगे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का बांग्लादेश विरोध करता है, क्योंकि सीएए और प्रस्तावित नेशनल रजिस्ट्रार ऑफ सिटीजन से बांग्लादेश को यह डर है कि यह शरणार्थियों से संबंधित समस्या को बढ़ाएगा और भारत बांग्लादेश पर एनआरसी से बाहर लोगों को, खासकर पश्चिम बंगाल एवं पूर्वोत्तर राज्य के उनको स्वीकार करने के लिए दबाव बनाएगा। यही कारण है कि शेख हसीना द्वारा सीएए को अनावश्यक बताया गया। फिर आगे कि भारत द्वारा बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों पर जो हमले हो रहे हैं उस पर भारत के द्वारा समय-समय पर चिंता जताई गई है। फिर बांग्लादेश की मौजूदा सरकार के द्वारा सरकार विरोधी इस्लामिक कट्टरपंथियों के विरुद्ध दूसरे कट्टरपंथियों की सहायता ली जा रही है। अब इसमें भारत की चिंता का कारण यह है कि बांग्लादेश के सभी कट्टरपंथी इस्लामिक ग्रुप भारत विरोधी हैं और सबसे महत्वपूर्ण जो चिंता है वह यह है कि चीन आधारभूत संरचना निवेश और आर्थिक सहयोग विस्तार के द्वारा बांग्लादेश पर अपना प्रभाव बढ़ा रहा है। तो इस स्थिति में भारत के लिए यह जरूरी है कि दक्षिण एशिया में बदलते परिदृश्य और बढ़ती प्रतिस्पर्धा को गंभीरता से ले और भारत बांग्लादेश को अपने वैश्विक पहल जो कोविड 19 से संबंधित है, जो जलवायु मुद्दे से संबंधित है, में अपने साथ रखे और खुले दिमाग से बांग्लादेश में अपनी पहुंच को मजबूती के साथ कायम रखे। अब हम देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न को। प्रश्न है कि भारत बांग्लादेश संबंध के निहितार्थ बताएं। बढ़ते हैं अपने पहले आर्टिकल की ओर। आर्टिकल जिसका शीर्षक है MSP the factoids versus the facts, और यह आर्टिकल जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय कृषि एवं संबंधित मुद्दा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस। हमें यह पता है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा केंद्र सरकार वर्ष में दो बार रबी और खरीफ की बुआई से पूर्व करती है, जिसमें सरकार किसानों को उनकी उपज पर एक न्यूनतम मूल्य देने का आश्वासन देती है। इसके अंतर्गत 23 फसलें शामिल की जाती है। अब आर्टिकल में यह बात कही जा रही है कि एमएसपी से संबंधित तीन विश्वास या दूसरे संदर्भ में तीन झूठ है। वह क्या है वह देखिए। पहला कि एमएसपी से केवल 6% किसानों को ही लाभ की प्राप्ति हो रही है, यह पहला विश्वास या पहला झूठ। दूसरा कि एमएसपी से केवल बड़े किसानों को ही लाभ की प्राप्ति हो रही है। और तीसरा विश्वास या तीसरा झूठ कि केवल पंजाब, हरियाणा और कुछ हद तक पश्चिमी यूपी के किसानों को ही इससे लाभ की प्राप्ति हो रही है। अब हम यह देखते हैं कि यह जो तीन विश्वास या तीन झूठ हैं, आखिर वो कहां तक सच हैं।
और इसे स्पष्ट करने के लिए आलेख में एफसीआई, एग्रीकल्चर हाउसहोल्ड डेटा तथा नेशनल सैंपल सर्वे के डेटा का प्रयोग किया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पहले विश्वास की। यह बात जो कही जाती है कि एमएसपी से केवल 6% कृषकों को ही लाभ की प्राप्ति हुई है, तो यह नेशनल सैंपल सर्वे 2012-13 के डेटा पर आधारित है, जिसमें अकेले धान और गेहूं के आंकड़े दिए गए हैं, जबकि वास्तविक आंकड़ा जिसमें कि एफसीआई के आंकड़े या एग्रीकल्चर हाउस होल्ड के डेटा अगर उनको शामिल किया जाए तो धान और गेहूं बेचने वालों की संख्या 14 से 16% है। तो यह कि केवल 6% ही किसानों को इससे फायदा होता है, तो यह पहला विश्वास यह क्या है, यह गलत है। अब हम बात करते हैं दूसरे विश्वास की। दूसरा विश्वास क्या है कि इससे केवल बड़े किसानों को ही लाभ की प्राप्ति होती है। तो आंकड़े यह दर्शाते हैं कि सरकारी खरीद का लाभ मध्यम और बड़े किसानों की तुलना में छोटे एवं सीमांत किसानों को ज्यादा हुआ है। यहां हम जरा इसको स्पष्ट करते हैं कि छोटे सीमांत किसान, मध्यम किसान और बड़े किसान कौन होते हैं। जब छोटे और सीमांत किसान की बात करते हैं तो इसका अर्थ है कि वैसे किसान जिनके पास 2 हेक्टेयर से कम की जमीन है, और अगर मध्यम किसान की बात करते हैं तो वैसे किसान जिनके पास 2 से 10 हेक्टेयर तक की जमीन है, और बड़े किसान वो किसान होते हैं जिनके पास 10 हेक्टेयर से ज्यादा की जमीन होती है। तो आंकड़े यह बता रहे हैं कि अखिल भारतीय स्तर पर धान की बिक्री से संबंधित जो सरकारी खरीद है उसके अंतर्गत 1% बड़े किसान, 70% छोटे एवं सीमांत किसान और 29% मध्यम किसानों के धान की बिक्री हुई है। और गेहूं के बिक्री से संबंधित जो आंकड़े हैं वह यह बताते हैं कि 3% बड़े किसान, 56% छोटे एवं सीमांत किसान और 41% मध्यम किसानों के गेहूं की सरकारी खरीद हुई है। तो यहां जो ये आंकड़े मौजूद हैं, इन आंकड़ों पर हम गौर करें तो हम यह देखते हैं कि धान और गेहूं से संबंधित सरकारी खरीद में ज्यादातर हिस्सा छोटे एवं सीमांत किसान का ही दिख रहा है। उसके अलावा अगर छोटे एवं सीमांत किसान के धान की बिक्री से संबंधित पंजाब और हरियाणा के अगर हम आंकड़े देखें तो आंकड़े कितने हैं, 38% और 58%, और यह स्थिति अच्छी है। उसके अलावा अगर हम दूसरे राज्यों में देखें, मतलब पंजाब और हरियाणा से अलग दूसरे राज्यों में देखें, तो फिर छोटे एवं सीमांत किसानों ने जो सरकार को अपने सभी प्रकार के जो उपज बेची है, तो कुल उपज में उनका कितना हिस्सा है, तो छत्तीसगढ़ और उड़ीसा राज्य में इसका हिस्सा है 70 से 80 प्रतिशत। और गेहूं के मामले में मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जितनी गेहूं की सरकारी खरीद की गई है उसमें छोटे एवं सीमांत किसान का हिस्सा कितना है, 45 प्रतिशत। अब हम बात करते हैं तीसरे विश्वास की। तीसरा विश्वास क्या है कि एमएसपी से केवल पंजाब और हरियाणा और कुछ हद तक पश्चिम यूपी को फायदा हुआ है। तो भारत सरकार ने उन्नीस सौ सत्तानवे अंठानवे में एक योजना को प्रारंभ किया जिसका नाम है डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट स्कीम। इसका उद्देश्य है ज्यादा से ज्यादा राज्य में एमएसपी की पहुंच को निश्चित करना और इसके अंतर्गत फसल खरीदने की जिम्मेदारी राज्य सरकार को दी जाती है और राज्य सरकार के द्वारा जो फसल को खरीदा जाता है तो केंद्र के द्वारा उसका भुगतान किया जाता है जिसका मूल्य पहले से ही तय होता है। तो एफसीआई के आंकड़ों के अनुसार 2015 ईस्वी तक डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट स्कीम को 15 राज्यों ने स्वीकार किया, परंतु इस योजना के कारण अनाज की जो सरकारी खरीद होती है उसमें परंपरागत राज्यों का जो पहले हिस्सा था, परंपरागत राज्य का मतलब पंजाब, हरियाणा और पश्चिम यूपी, तो उस सरकारी खरीद में इन राज्यों के अंश में या हिस्सेदारी में गिरावट देखी गई है। जैसे देखिए कि गेहूं और चावल की सरकारी खरीद में 2000 ईस्वी तक परंपरागत राज्यों का हिस्सा कितना था, 90 प्रतिशत, जबकि 2012-13 ईस्वी तक क्या देखा जा रहा है कि डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट स्कीम वाले राज्यों की हिस्सेदारी कितनी है, 25 से 35 प्रतिशत। तो अब जब इन राज्यों की हिस्सेदारी में बढ़ोतरी हुई है तो इसका अर्थ है कि परंपरागत राज्यों यानी कि पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश, इन राज्यों के अंश में गिरावट हुई है। आगे देखिए कि संपूर्ण देश में कुल धान की जितनी सरकारी खरीद की जाती है उसमें छत्तीसगढ़ और उड़ीसा का अलग-अलग कितना हिस्सा है, 10 प्रतिशत हिस्सा है। और गेहूं के अंतर्गत अगर हम बात करें तो संपूर्ण देश में गेहूं की जितनी सरकारी खरीद की जाती है उसके अंतर्गत मध्य प्रदेश के द्वारा कुल सरकारी खरीद में से कितने गेहूं की खरीद की गई है, 20 प्रतिशत। और 2020-21 के आंकड़े यह बताते हैं गेहूं के संदर्भ में जो सरकारी खरीद की जाती है उसमें मध्य प्रदेश का हिस्सा पंजाब से काफी ज्यादा है। अब अगर हम बात करें कि धान और गेहूं की सरकारी खरीद में विभिन्न राज्यों के एग्रीकल्चर हाउस होल्ड का क्या योगदान है, तो आंकड़े हमें यह बता रहे हैं कि धान की सरकारी खरीद के संदर्भ में पंजाब के 9%, हरियाणा के 7%, उड़ीसा के 11% और छत्तीसगढ़ के 33% एग्रीकल्चर हाउस होल्ड आते हैं। और जबकि गेहूं की सरकारी खरीद के संदर्भ में हम क्या देखते हैं, मध्य प्रदेश के 33%, पंजाब के 22% और हरियाणा के 18% एग्रीकल्चर हाउस होल्ड आते हैं। तो ये आंकड़े हमें यह बता रहे हैं कि एमएसपी का लाभ केवल पंजाब और हरियाणा राज्य को नहीं मिलता है, बल्कि छत्तीसगढ़, ओडिशा जैसे राज्य भी एमएसपी का लाभ ले रहे हैं। अब हमने जो तीनों विश्वासों का यहां पर परीक्षण किया तो हम यहां पर यह देखते हैं कि तीनों विश्वास सही नहीं है, क्योंकि सरकारी खरीद का लाभ मात्र 6% किसानों को नहीं मिलता है। दूसरा विश्वास कि एमएसपी का लाभ छोटे और मध्यम किसानों को ज्यादा हुआ है। हां, यह जरूर हो सकता है कि बड़े किसानों को जो लाभ मिला है वह कुल लाभ में से ज्यादा हो, लेकिन अगर भागीदारी की हम बात करें तो बड़े किसानों की तुलना में छोटे एवं मध्यम किसानों की भागीदारी ज्यादा है। और विगत 15 वर्षों में सरकारी खरीद के भौगोलिक क्षेत्र में परिवर्तन हुआ है, क्योंकि अब सरकारी खरीद पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक केंद्रित नहीं है, बल्कि यह डिसेंट्रलाइज्ड प्रोक्योरमेंट स्टेट्स जैसे कि छत्तीसगढ़, उड़ीसा और मध्य प्रदेश तक इसका विस्तार हो चुका है और इन राज्यों की हिस्सेदारी परंपरागत राज्यों से अब सरकारी खरीद में ज्यादा है। अब हम एक नजर डालते हैं कुछ प्रश्नों पर, जिसका शीर्षक है वास्तविक तस्वीर। देखिए, यह बात कही जाती है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस ने कृषि विविधीकरण को काफी कम कर दिया है। चलिए इसका भी परीक्षण करते हैं। परीक्षण यहां पर यह है कि पंजाब में कुल किसानों में से 21 से 37% किसान धान और गेहूं का उत्पादन नहीं करते हैं। इसका अर्थ है कि सरकारी खरीद ने पंजाब में कृषि विविधीकरण को उतना प्रभावित नहीं किया है जितना हम सोचते हैं। यह बात कही जा रही है कि नया कृषि कानून कृषकों को एपीएमसी मंडी से बाहर फसल बिक्री की अनुमति देता है। अब जरा हम वास्तविक स्थिति पर नजर डालते हैं। वास्तविक स्थिति यह है कि वैसे फसल जो एमएसपी के दायरे में आते हैं, मंडी के माध्यम से उन फसलों का 10 से 64% हिस्सा ही बेचा जाता है और मंडी से बाहर इन फसलों का मूल्य काफी कम होता है, जबकि मंडी में ही इन फसलों का मूल्य जो एमएसपी के दायरे में आते हैं, मंडी से बाहर की तुलना में अगर हम उदाहरण लें तो धान के संदर्भ में यह औसतन 13.3% ज्यादा है और गेहूं के संदर्भ में 5.8% ज्यादा है। तो निष्कर्ष रूप में हम यहां पर यह बात कह सकते हैं कि यह सच है कि एमएसपी गेहूं और धान तक सीमित है, इसलिए एमएसपी का विस्तार 23 फसलों तक जरूर होनी चाहिए। परंतु कृषि सुधार एवं कृषि नीति से संबंधित बहस, चाहे वो एकेडमिक हो या राजनीतिक हो, उसमें सरकारी खरीद के संदर्भ में परिवर्तित भौगोलिक क्षेत्र और अनाज बेचने वाले के संदर्भ में विभिन्न कृषकों का जो मौजूदा अनुपात है उसको ध्यान में रखा जाए। अब हम देखते हैं इस आलेख से संबंधित प्रश्न। प्रश्न यह है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य से संबंधित भ्रांतियों को स्पष्ट करें। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे आर्टिकल की ओर। आर्टिकल जिसका शीर्षक है India and the US should have a dialogue on democracy, और यह आर्टिकल जीएस पेपर टू में शामिल विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। इस आर्टिकल का आधार है भारत अमेरिका संबंध। अब बात यहां पर यह है कि US president elect Joe Biden की विदेश नीति लोकतांत्रिक सहयोग पर आधारित है। यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि इसी वर्ष के मार्च महीने में एक फॉरेन अफेयर्स पत्रिका में जो बिडेन ने यह बात लिखी है कि उनके कार्यालय के प्रथम वर्ष में अमेरिका वैश्विक लोकतंत्र सम्मेलन का आयोजन करेगा, जिसका उद्देश्य स्वतंत्र देशों में लोकतांत्रिक मूल्यों को और मजबूत करना है। इसी आर्टिकल में उन्होंने यह बात भी लिखी कि वे किन-किन क्षेत्रों पर ध्यान देंगे। उनके अनुसार अवैध वित्त और टैक्स हेवन देशों पर नकेल कसी जाएगी, नागरिक समाज की भागीदारी में वृद्धि की जाएगी और लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा के लिए तकनीकी कंपनियों की मदद ली जाएगी। तो जो बिडेन का यह जो आर्टिकल है, यह आर्टिकल यह अर्थ प्रकट करता है कि बिडेन मानते हैं कि लोकतंत्र अभी भी पूर्ण नहीं है और उसमें लगातार कार्य जारी है। साथ ही बिडेन यह भी संकेत देते हैं कि वे भविष्य में सभी दृष्टिकोणों का सम्मान करेंगे। जो बिडेन का यह विचार भारत के लिए एक अवसर है। वह इसलिए क्योंकि लोकतांत्रिक मुद्दे पर भारत अमेरिका वैदेशिक संबंध का विकास अभी तक नहीं हुआ है, यह अभी तक अविकसित है। अगर लोकतांत्रिक आधार की बात करें तो दोनों देशों की अपनी अपनी स्थिति है। भारत स्वयं को विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र मानता है, जो है भी, और अमेरिका स्वयं को स्वतंत्र देशों का नेतृत्वकर्ता मानता है। परंतु इसके बावजूद भारत और अमेरिका में ज्यादा नजदीकी नहीं है। तो आवश्यकता इस बात की है कि भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय और वैश्विक लोकतांत्रिक सहयोग को बढ़ावा मिले।
अगर हम भारत की बात करें तो लोकतंत्र को समर्थन देने में घरेलू स्तर और वैश्विक स्तर, इन दोनों स्तरों पर भारत के प्रयास सराहनीय हैं। घरेलू स्तर पर स्वतंत्रता से लेकर अब तक विभिन्न चुनौतियों के बीच लोकतंत्र एवं गणतंत्र को भारत के द्वारा सुरक्षित रखा गया है। और अगर वैश्विक स्तर पर हम बात करें तो भारत के कई ऐसे प्रयास हैं जो लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत और स्थापित करते हैं। जैसे 1964 ईस्वी में Indian technical and economic cooperative की स्थापना, इसके अंतर्गत विकासशील देशों के हजारों लोगों को विभिन्न प्रकार के प्रशिक्षण दिए गए, जिसका उद्देश्य प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तरीके से लोकतांत्रिक शासन को समर्थन देना है। उसके बाद 2011 से 18 के बीच Indian International Institute of Democracy and Election Management ने 30 देशों के हजार से अधिक चुनाव अधिकारियों को प्रशिक्षण दिया। भारत ने पड़ोसी देशों में भी लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना में अपना योगदान दिया है। जैसे श्रीलंका को शरणार्थियों को वापस लाने में भारत के द्वारा मदद की गई। वहीं नेपाल में जो एक समय गृह युद्ध चल रहा था, उस गृह युद्ध को समाप्त करने में भी भारत ने अपना अमूल्य योगदान दिया। यह अलग बात है कि वर्तमान में भारत और नेपाल के मध्य संबंध में खटास आ गई है। साथ ही अफगानिस्तान में संसद भवन और प्रशासकीय भवन के निर्माण के साथ-साथ सैन्य प्रशिक्षण में भी भारत ने अपना योगदान दिया है तथा मालदीव को राजनीतिक संकट से भारत ने उबारा और स्थिर शासन की स्थापना में भी भारत ने मालदीव की मदद की है। और हाल के वर्षों में केंद्रीय अमेरिका, दक्षिणी प्रशांत क्षेत्र, पश्चिमी अफ्रीका, केंद्रीय एशिया में दर्जनों कार्यक्रम प्रारंभ किए जो महिला सहकारिता, सिविल सोसाइटी संगठन और युवा वर्ग को समर्थन देने से संबंधित है। इसका अर्थ है कि घरेलू स्तर से लेकर वैश्विक स्तर तक लोकतांत्रिक मूल्यों की स्थापना में भारत ने अभी तक अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। तो वैश्विक लोकतंत्र में भारत और अमेरिका के समक्ष चुनौती होगी, वह चुनौती यह होगी कि दोनों देशों को अपने दृष्टिकोण के मध्य समन्वय स्थापित करना पड़ेगा। समन्वय की बात यहां पर इसलिए हो रही है क्योंकि काफी हद तक वैश्विक स्तर पर भारत और अमेरिका का लोकतांत्रिक सिद्धांत समान है। ठीक उसी समय घरेलू स्तर पर भारत और अमेरिका के मध्य अंतर है। हो सकता है कि यह अंतर भविष्य में बिडेन की सरकार को भारत के प्रति लोकतंत्र विरोधी नजरिया दे। आखिर देखें वो कौन-कौन से अंतर हैं। पहला अंतर है राष्ट्रीय सुरक्षा। तो 1960 के दशक से भारतीय राष्ट्रीय सुरक्षा कानूनों के द्वारा सुरक्षा एजेंसियों को काफी सुरक्षा प्रदान की गई है। इसके कारण कभी-कभी व्यक्तियों के मूल अधिकारों का हनन होता है, जिसका विरोध समय-समय पर हमें सुनाई देता है। दूसरा, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता।
भारतीय कानून और अमेरिकी कानून की तुलना अगर मूल अधिकारों के संदर्भ में हम देखें तो अमेरिकी कानून काफी लचीला है, लेकिन प्रतिबंध के मामले में अगर हम तुलना करें तो भारतीय कानून अमेरिकी कानून की तुलना में ज्यादा कठोर है। जैसे ऑनलाइन कंटेंट पर प्रतिबंध, तो ऑनलाइन कंटेंट पर प्रतिबंध के मामले में भारतीय कानून अमेरिकी कानून से कड़ा है। तीसरा, लोकतांत्रिक संस्थाओं के मध्य संतुलन एवं प्रतिसंतुलन, चेक और बैलेंस। भारत में कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका की तुलना में अधिक शक्ति का प्रदर्शन करती है और हाल के समय में यह प्रदर्शन कुछ ज्यादा हो रहा है। परंतु इन सबके बावजूद औपनिवेशिक युग के बाद भारत विकासशील देशों में सबसे ज्यादा लोकतांत्रिक देश है। हो सकता है कि बिडेन वैश्विक लोकतांत्रिक सहयोग को कुछ पश्चिमी देशों और उन्नत एशियाई अर्थव्यवस्था तक सीमित रखे, परंतु व्यापक लोकतांत्रिक सहयोग की स्थापना के लिए यह आवश्यक है कि बिडेन भारत के साथ वार्ता करे। अब इससे संबंधित प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न है कि कैसे लोकतांत्रिक आधार भारत एवं अमेरिका के संबंध को मजबूती प्रदान कर सकता है। इस प्रकार संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हमने एक संपादकीय और दो आलेख पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।